Hello friends, welcome to my new video. तो आपको लोग की bihar police की तैयारी कैसी चल रही है? I hope कि आप लोगों की bihar police की तैयारी अच्छी ही चल रही होगी। तो आज के इस video में हम लोग जानेंगे कि कितने नंबर लाने के बाद आपका जो है bihar police में जो है ना फाइनली रूप से सिलेक्शन हो जाएगा। इस video को पूरी अच्छी तरह से देखिए, वरना आपके पिताजी बोलेंगे।
तुमसे ना हो पाएगा।
तो कितने नंबर लाने पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा ये जानने से पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि कितने नंबर जो इसका एग्ज़ाम प्रोसेस है उसके बारे में थोड़े बहुत हम लोग जान लेते हैं। तो फाइनली इस बार जो आप लोग का रिजल्ट जो दिया जाएगा वो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे का पाँच गुना दिया जाएगा, जो कि आपका होता है एक लाख छः हज़ार नौ सौ पचपन के आसपास आपका टोटल रिजल्ट दिया जाएगा। तो टोटल जो विद्यार्थी जो इसमें फॉर्म भरा है लगभग आपका चौदह से पंद्रह लाख के आसपास फॉर्म भरा गया है। अब जिसमें से अब कितने स्टूडेंट जो है वो एग्ज़ाम में बैठते हैं उसी हिसाब से जो है आपका सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह जो कट ऑफ वगैरह है उसी आधार पे दिया जाएगा। तो टोटल इसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टोटल हंड्रेड मार्क्स का होता है। टोटल मतलब एक क्वेश्चन पे आपको एक मार्क दिया जाता है। उसके बाद इसमें नेगेटिव मार्किंग आपका नहीं है, मतलब आप कितना भी मारे तो आपका जो है माइनस मार्किंग वगैरह आपकी नहीं होगी।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो इसी कारण से जो है इसका थोड़ा कट ऑफ हाई चल जाता है, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि पिछले बार जो है इसका एग्ज़ाम का जो, जो था वो क्राइटेरिया था वो ट्वेल्थ लेवल का था, तो इस बार टेंथ लेवल कर दिया गया है। तो इस हिसाब से भी जो है आपका इस बार कट ऑफ हल्का हाई जाने का चांसेस है। तो जो विद्यार्थी अच्छे ढंग से पढ़ाई वगैरह कर रहे हैं तो उसका जो है इस बार फाइनली रूप से सिलेक्शन हो जाएगा। तो आज उसी, उसी जो previous ईयर का जो कट ऑफ वगैरह है उसी को देखते हुए एनालिसिस करेंगे और उसके बाद आपको ये बताएंगे कि, कि आपको कितने नंबर लाने के बाद आपका फाइनली रूप से जो है bihar police में सिलेक्शन हो जाएगा।
मैं नहीं दिखाऊंगा।
तो हम लोग इसमें थोड़ा सिलेबस के बारे में भी जान लेते हैं। सिलेबस आपका जीके, उसके बाद करंट अफेयर्स, उसके बाद जो जीके जीएस में आपका physics, chemistry, biology, history, geography, civics, economics, जो पूरा आर्ट्स पोर्शन है वहाँ से भी टोटल पूछे जाते हैं। उसके बाद मैथ, उसके बाद रीजनिंग भी कुछ कुछ कभी कभार पूछ दिया जाता है। उसके बाद आपका सिलेबस में हिंदी और इंग्लिश भी इसमें ऐड किया गया है, तो कुछ लगभग चार पाँच क्वेश्चन के आसपास जो आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों से मिल के मतलब मिला के रहेगा। इंग्लिश में आपको थोड़ा बहुत कभी कभी ट्रांसलेशन, उसके बाद ग्रामर, उसके बाद वोकैब वगैरह भी पूछ दिया जाता है। जो चलिए अब हम लोग previous ईयर का जो कट ऑफ वगैरह है वो देख लेते हैं। उसी आधार पे हम लोग एनालिसिस करेंगे कि जो है आने वाला जो expectedcutoff होगा वो कितना होगा।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
तो हम लोग जो है इस बार bihar police का जो मेल का previous ईयर का कट ऑफ है वो कट ऑफ देख लेते हैं। जैसे previous year cutoff है वो मेल का है, जो, जो पिछला जो एग्जाम हुआ था bihar police का, तो जनरल का जो कट ऑफ गया था वो चौंसठ गया था। उसके बाद ईबीसी का साठ, उसके बाद ईबीसी का फिफ्टी नाइन, उसके बाद ईडब्ल्यूएस का चौवन, उसके बाद एस टी एस सी का संतावन। चूँकि ये इंटर लेवल पे क्वेश्चन दिया गया था, इस बार तो मैट्रिक लेवल पे है, तो उस हिसाब से ये कट ऑफ गया था। तो bihar police का कट ऑफ जो है ये पिछले ईयर का है। उसके बाद हम लोग जो है वो फीमेल का कट ऑफ वगैरह देखेंगे।
तो ये रहा प्रीवियस ईयर का फीमेल का कट ऑफ, जो कि फीमेल का कट ऑफ गया था जनरल में तिरपन गया था, तिरपन गया था। उसके बाद जो बीसी का पचास गया था, उसके बाद ई बी ई बी सी का जो है वो छियालीस के आसपास गया था, उसके बाद ई डब्ल्यू एस का इकतालीस गया था, उसके बाद एस टी एस सी का जो है वो तैंतालीस प्लस गया था। तो ये हो गया आपका जो है प्रीवियस ईयर फीमेल का कट ऑफ हो गया। तो फीमेल का कट ऑफ इतना गया था, जो जनरल का तिरपन के आसपास गया था। तो कि ये इंटर लेवल था तो इस बार कट ऑफ ज़्यादा जाने की चांसेस है। उसके बाद जो तो हम लोगों ने प्रीवियस ईयर कट ऑफ देख लिया है, तो अब आगे का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगा वो देखेंगे। तो इस बार का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है तो वो कट ऑफ जाने वाला है, तो मेल का कट ऑफ देखेंगे सबसे पहले सेवन प्लस जाने वाला है, तो expected cut off general category से। उसके बाद बीसी का सेवेंटी टू प्लस, उसके बाद ईबीसी का जो वो छियासठ प्लस के आसपास जाएगा, उसके बाद ईडब्ल्यूएस का जो पैंसठ प्लस जाएगा, उसके बाद एससी एसटी का जो है वो पचास प्लस। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं उसके बाद आप सेवेंटी सेवन प्लस लाते हैं तो आपका ये रिजल्ट इस बार कोई नहीं रोकने वाला है। तो आपका जो है एक सीट इस बार फिक्स हो जाएगा, सेवेंटी सेवन प्लस लाना है तो आपको सेवेंटी सेवन प्लस लाना है जनरल कैटेगरी से। अगर आप एस टी एस सी से हैं तो फिफ्टी प्लस वगैरह लेकर आइएगा, क्योंकि इस बार लेवल हाई हो गया है, ये लेवल लो हो गया है, तो मैं इंटर मैट्रिक लेवल हो गया है, क्वेश्चन लेवल जो है मैट्रिक लेवल है, तो आपका जो है कट ऑफ सेवेंटी सेवन प्लस जाने वाला है। तो इस बार जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो वो फीमेल का जाने वाला है वो जनरल कैटेगरी से अगर आप हैं तो आपका सेवेंटी प्लस जाएगा। उसके बाद बीसी से हैं तो सिक्सटी फाइव प्लस, उसके बाद ई बी सी से, से हैं तो सिक्सटी प्लस, उसके बाद E W S fifty nine plus, उसके बाद एस टी एस सी से अगर आप हैं तो आपका पचपन प्लस के आसपास जाएगा। अगर आप फीमेल है तो अगर आप सेवेंटी प्लस लाते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है। तो आपका जो है इस बार जो है अगर टेस्ट में सेवेंटी प्लस के आसपास आ रहा है तो आप इस बार आपका श्योरली जो है वो bihar police में जो है एग्ज़ाम निकल जाएगा। उसके बाद जहाँ तक बात रहा फिजिकल का, तो वो आपके मेहनत पे डिपेंड करता है, आप जितनी बढ़िया से तैयारी करेंगे फिजिकल आपका हो जाएगा। तो मैंने जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो पूरी तरह से आप लोग को जानकारी दे दिया है। तो इतना नंबर अगर आप लोग लाते हैं तो आपका फाइनली रूप से जो है वो सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को जो है वो
चल बस, रुलाएगा क्या?
तो जैसा कि हम लोग जान लिए हैं कि कितने नंबर लाने के बाद आपका फाइनली रूप से सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप लोग अच्छे ढंग से पढ़ाई वगैरह कीजिए। उसके बाद और जो लोग हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे आप लोग कलम फेंक के मारे या कॉपी, वो लाल वाला सब्सक्राइब बटन सब्सक्राइब हो जाना चाहिए।